आज इन सभी सामानों के निर्माण में हम आत्म निर्भर हो गए हैं और इनका निर्याद भी कर रहे हैं। आत्म विश्वास और आत्म निर्भरता की इसी ताकत को हमें टीका करन के इस दोर में भी ससक्त कर रहा है। साथियों महान तेलुगु कभी स्री गुराजाडा अप्पाराव गुराजाडा अप्पाराव ने कहा था। सौंत लाभं कौंत मानुकु पवरू गुवाडि की तोडू पाडवोय। देश मंटे मट्टी कादोई देश मंटे मनुशलोय यानि हम दूसरों के काम आएं। ये निस्वार्थ भाव हमारे भीतर रहना चाहिए। राश्ट सिर्मित्टी, पानी, कंकड, पत्तर से नहीं बनता बलकि राश्ट का अर्थ होता है हमारे लोग। कौरोना के विरूद लड़ाई को संपुर्ण देश ने इसी भावना के साथ लड़ा है। आज जब हम बीते साल को देखते हैं, तो एक व्यक्ति के रूप में, एक परिवार के रूप में, एक रास के रूप में, हमने बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ देखा है, जाना है, समझा है। आज भारत जब अपना टी का करन भ्यान शुरू कर रहा है, तो मैं उन दिनों को भी याद कर रहा हूँ। कोरोना संकट का वो दौर, जब हर कोई चाहता क्या कि कुछ करें, लेकिन उसको उतने रास्ते नहीं सुचते थे। सामान्य तोर पर बिमारी में पूरा परिवार बिमार व्यक्ति की देखभाल के लिए जुड जाता है। लेकिन इस बिमारी ने तो बिमार को ही अकेला कर दिया। अनेकों जगह पर छोटे छोटे बिमार बच्चों को मा से दूर रहना पड़ा। मा परेशान रहती थी, मा रोती थी, लेकिन चाह कर भी कुछ कर नहीं पाती थी। बच्चे को अपनी गोद में नहीं ले पाती थी। कहीं बुजुर्ग पिता, अस्पतान में अकेले अपनी बिमारी से संगर्ष करने को मजबूर थे। संतान चहकर भी उसके पास नहीं जा पाती थी। जो हमें छोड़ कर चले गए, उनको परंपरा के मताबिक वो विदाई भी नहीं मिल सकी जिसके वो हकदार थे। टरू हरा, चुशेश मिल सकी जो हमें अज़ नहीं जाम नहीं मिल सकीयरिक दरी भी जहीं मजबुशन सक्था